फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। सुबह 6 बज चुके हैं और मैं आ गई हूँ सड़क पर टहलने के लिए। ये देखिए मेरे पीछे बैकग्राउंड कितना प्यारा सा है और पीछे मेरा घर है, हम लोग का रास्ता। तो मैं सुबह सुबह टहल रही हूँ। आप सब कैसे हैं please? तो यार सुबह सुबह टहलना बहुत ही अच्छा लगता है। देखो चिड़िया की आवाज़ आ रही है, कितना प्यारा प्यारा सा। तो मुझे यहाँ पर सुबह मेरी आंखें यहाँ पे 5 बजे खुल जाती है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। कोयल की आवाज़ देखो कैसे चिड़िया की आवाज़ आती है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। मेरी आंखें यहाँ पे 5 बजे खुल जाती है। तो ये सब मेरे पीछे है, ये धान का खेत है, बाजरे का खेत है। यहाँ बैकग्राउंड बहुत अच्छा लगता है। तो सीधा पीछे जाता है मेरे घर की तरफ का रास्ता, जो पीछे मेरा गांव है, आगे भी है और पीछे भी है। तो यार आप सब please सुबह सुबह 5 बजे उठकर कोयल की आवाज़ और प्यारा प्यारी सी चिड़िया की आवाज़ सुनो, कितना अच्छा लगता है। मुझे बहुत प्यारा लग रहा है। तो मैं सुबह सुबह यहाँ पे 5 बजे उठ जाती हूँ, मेरे आंखें 5 बजे बिल्कुल खुल जाता है। टहलने में बहुत मज़ा आता है। तो आप सबको क्या ऐसा फीलिंग से आती है सुबह सुबह? मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। और घर पे रहती हूँ तो मेरी तो आवाज़ ही नहीं निकलती है बिल्कुल। सुबह सुबह 1-2 घंटे के लिए मैं तो अपना मुंह बंद करके रख लेती हूँ, क्योंकि वहाँ पर केवल इंसानों की आवाज़ सुनाई देती है, कोयल वोयल का तो बिल्कुल भी आवाज़ ही नहीं आती। पर हमारे सबके गाँव में कोयल की आवाज़, प्यारी प्यारी सी चिड़िया की आवाज़ जो सुबह सुबह हमें उठाती हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए मेरी आंखें खुल गई, मैं सुबह सुबह टहलने का आ गई हूँ, ब्रश कर लिया हूँ और कुछ भी नहीं की हूँ। तो चल रहे हैं चाय बनाएंगे, चाय पियेंगे, तो फिर आप सभी से मिलेंगे। तो लास्ट तक हमारे वीडियो में ज़रूर बने रहिएगा, कहीं भी मत जाइएगा, बिल्कुल स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा, भगा भगा कर देखे, पूरा शुरू से लेकर अंत तक देखा करो, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो तब से आप सबसे फिर मिलेंगे। तब से चल रहे हैं चाय पीने के लिए। ये है सुबह सुबह हमारे गांव की ऐसी हरियाली। तो ये ढेर सारा गोबर रखा है, इसको कंडी पाथा जाएगा। तो ये देखिए सभी अपने अपने कामों में व्यस्त हो गए हैं, पर मेरे सिवा छोड़ के मैं पागलों की तरह घूम रही हूँ। क्या करूँ, मैं घर पे व्यस्त रहती हूँ तो क्या मायके में भी व्यस्त रहूँ। तो मैं यहाँ पर आ गई हूँ घूमने के लिए।
ऐसे हमारे यूट्यूब फैमिली है जो नहीं जानते हैं कि धान कैसे निकलता है। तो ये देखिए, ये अभी फूट रहा है, ये धान निकल रहा है। और एक है, चलिए हम आपको दिखाते हैं एक और जहाँ पे धान बिल्कुल पक गया है।
ये फ्रेंड्स, ये मिर्चा का पेड़ इतना बड़ा सा है, ये देखिए यहाँ से लेकर पूरा वहाँ तक। तो इसमें मैं आई हूँ मिर्चा तोड़ने के लिए। देखिए यो मोटे मोटे ये है मिर्चे। तो मैं यहाँ पर आ गई थी मिर्चे तोड़ने के लिए। बहुत ढेर सारा यार फरा है इसमें, तो देखो बहुत ढेर सारे फरे हैं। तो मैं कितना तोड़ूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा है, बहुत ढेर सारा फरा हुआ है। तो मैं केवल बनाने के लिए तोड़ूंगी। ये देखिए, यार बहुत ही इसका अचार अगर बनाए तो बहुत बढ़िया बनेगा, पर बरसात में बनाने से कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि ख़राब हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा तोड़ ले रही हूँ मिर्चा, क्योंकि मेरे घर में मिर्चा नहीं था तो ये पेड़ लगाया गया है। तो मैं यहाँ पे आ गई, देखिए इतने ढेर सारा मिल गया मुझे मिर्चा। बहुत फरा है यार, कितना तोड़ें। ये देखिए इतना बस हो गया, फिर किसी दिन आएंगे, कल और फिर आएंगे, फिर तोड़ेंगे। तो जितना बस यूज करते हैं उतना ही तोड़ते हैं। देखिए तो ये देखिए ये धान है, ये पक गया है बिल्कुल, ये काटने के लायक हो गया है, पीटने के लायक हो गया है। तो रुको हम आप लोग को नज़दीक से दिखाते हैं। ये देखिए ये बिल्कुल पक गया है, ये अब पीटने के लायक हो गया है। लेकिन भगवान जी पानी बरस के पूरा सत्यानाश कर रहे हैं। अब बहुत ही सारे धान पीटते भी हैं लोग, पीटने लगे हैं। तो देखिए यहाँ से हम लोग का खेत है उधर, ये देखिए। तो मैं यहाँ पर आई थी मिर्चा तोड़ने के लिए, तो मैंने सोचा आप सभी को वीडियो बना के दिखाती हूँ। इतनी हरियाली है। इस मिर्चे के साथ जा रही थी सब्जी बनाने के लिए। सब्जी नहीं फ्रेंड्स, पापा जी लाए हैं मछली, चल रहे हैं मछली बनाने के लिए। तो मिर्चा नहीं था तो मैं आई थी यहाँ पे मिर्चा लेने के लिए। देखिए मिल गया है, अब चल रहे हैं मछली बनाएंगे, फिर आप सभी को रेसिपी दिखाएंगे, आप सब आके खा लीजिएगा। गांव में कैसे मतलब सिलबट्टे पर मसाला पीसते हैं, चलिए आप सभी को दिखाते हैं। अगर नहीं दिखा पाए तो सॉरी। <laughs> तो चल रहे हैं, आप सब आ जाइए। फ्रेंड्स यहाँ पर आ गई है मछली, अब इसको चल रहे हैं बनाने के लिए। और ये देखिए हमारे गांव में कैसे मछली देहाती मॉडल में बनाया जाता है। इसमें है धनिया, गोलमिर्च, जीरा, तेज़पत्ता, चिन्ना क्या बोलते हैं इसको, ये सब पूरा गरम मसाला है, मिर्चा है। इसको सिल पे मेरी दादी जो है वो पीसेगी। चल रहे हैं मैं आप सभी को दिखाती।
तो ये देखिए यहाँ पे दादी जी ने मसाले को पीस दिया है और ये मछली में हल्दी लगा कर रख दी है कढ़ाई में तेल करके। तो मैं यहाँ पर एक कटा हुआ प्याज डाल रहे हैं थोड़ा सा, क्योंकि और प्याज पीसा गया था सिलबट्टे में। प्याज, लहसुन, अदरक, धनिया, ये सब मसाले गरम। तो मैं यहाँ पे मसाले को 10-5 मिनट भूनूंगी। भूनने के बाद मैं इसमें मछली को डालूँगी, क्योंकि यार हम लोग मछली को तलते नहीं, ऐसे ही डाल देते हैं। तो देखिए मतलब सारी मछलियाँ नहीं, कुछ कुछ मछली हैं जो तला जाता है। तो ये वाली तो बिल्कुल नहीं तली जाती। ये प्रयासी नाम है इस मछली का। तो इसे मैं फटाफट से तैयार कर रही हूँ। तो यार आप सभी please इतना मेहनत से वीडियो बनाते हैं तो please like share comment subscribe कर दिया करो। तो देखिए मैं इसमें स्वादानुसार नमक भी डाल दिया हूँ।
मैं इसे फटाफट, मुझे डर लग रहा है कहीं मुझसे टूट ना जाए। तो ये भूनने के बाद हमने थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिया है, क्योंकि मैं भूनते भूनते ही मछली पक गई थी, बस थोड़ा सा पकना और भी बाकी है। तो इसको भूनने के बाद मैं इसको ढक दे रही हूँ, थोड़ा सा पानी डाल के ढक दे रही हूँ। थोड़ा 2-4 मिनट ढकने के बाद ये देखिए बन के रेडी हो गया है। यहाँ पे पापा जी खाना मैंने निकाल दिया है, आ जाइए आप सभी खा लीजिए फटाफट जल्दी से।
कैसा लगा मेरा मछली का रेसिपी? और गांव में ऐसे ही बनाया जाता है। अगर आप सभी को प्यारा लगा हो हमारा मछली का रेसिपी तो please लाइक करिएगा, फुल वॉच करके मेरा वीडियो देखिएगा, स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा, क्योंकि अगर फुल वॉच करेंगे तभी तो मुझे वॉच टाइम मिलेगा ना। तो आप सब please फुल वॉच करके देखा करिए। अगर आप सबको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो please लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। हमारे गांव की हरियाली कैसी है आप सबको मैं दिखाती हूँ। आप तो यार इतना मेहनत से वीडियो बनाते हैं ना, तो please like share comment subscribe करिएगा। कल फिर मिलेंगे आप सबके नेक्स्ट ब्लॉग के साथ, new vlog के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।